राम राम सारे भाइयों ने। कल है Australia वर्सेस West indies पहला T twenty match. One day series Australia ने तीन जीरो से जीत ली, लेकिन दोस्तों ये T20 मैच है। T20 मैच में West indies ऐसी टीम है जो किसी भी ताकतवर टीम को हरा सकती है बड़ी आसानी से। तो ये मुकाबला भी कांटे का रहने वाला है। फिफ्टी फिफ्टी है भाई मेरी तरफ से। West indies टक्कर देगी Australia को, क्योंकि इसमें स्टार खिलाड़ी आ चुके हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको मैं देने वाला हूं दो तीन मेंबर की टीम, कैप्टन वाइस कैप्टन, और आपको कुछ ऐसे खिलाड़ी बताऊंगा मिनी जीएल के लिए और जीएल के लिए। उनको आप अपनी टीम में रखना और आप जीएल जीत सकते हो। उसके लिए आपको वीडियो बड़े ध्यान से देखनी पड़ेगी। और अपना चैनल है Duhan Fantasy House, इसको कर लो subscribe. West Indies versus Australia first T twenty match, ये मैच कल खेला जाएगा नौ तारीख को एक बजकर तीस मिनट पर। वेन्यू है बेलारिव ओवल होबार्ट, जहां पर फिलहाल अभी बिग बैश का टूर्नामेंट ख़त्म हुआ है, तो इस मैदान पर भी मैच खेले गए थे, तो आप जाकर चेक कर सकते हो। और पिच रिपोर्ट देखो, ये पिच बल्लेबाजों के लिए बहुत ही बढ़िया है। यहाँ पर बल्लेबाज बढ़िया रन बनाते हैं। और आपको पता है West indies में कितने धाकड़ धाकड़ खिलाड़ी हैं, रसेल हैं और यहाँ पर ब्रैंडन किंग हैं, निकोलस पूरन हैं। तो यहाँ पर देखते हैं Australia की playing eleven. David Warner, Josh Inglis, Mitchell Marsh, Glenn Maxwell, Marcus Stoinis, Tim David, Matthew Wade, Sean Abbott, Josh Hazlewood, Jason Behrendorff और एडम जंपा। अब देखेंगे West indies की playing eleven. Brandon King, Kyle Mayers, Nicholas Pooran, Shai Hope, Rovman Powell, Andre Russell, Romario Shepherd, Jason Holder, Akeal Hosein, Alzarri Joseph और ओशेन थॉमस। अब दोस्तों आपको मैं टीम देने वाला हूं दो और तीन मेंबर की। अगर Australia पहले बॉलिंग कर ले तो आपकी टीम में ये खिलाड़ी होने चाहिए चारों, और आप इनमें से किसी भी दो को कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। अब बात की जाए कि मिचेल मार्श बॉलिंग करेगा नहीं करेगा, बताता हूँ आपको।
एडम जंपा पूरे चार ओवर, जैसन बेहरेनडॉर्फ, जोश हेजलवुड, इनके तो कन्फर्म है भाई पूरे चार चार ओवर होंगे। फिर सैन एबट हैं सोलह ओवर, उसके बाद कुछ एक ओवर मैक्सवेल के हैं, मार्कस स्टोइनिस के हैं। तो फिर मिचेल मार्श, मुझे लगता कि मार्श हो सकता कि एक सिर्फ इससे ज़्यादा बॉलिंग नहीं करेगा, क्योंकि कई बार मैंने देखा है, मैंने मार्श को कैप्टन किया था दो तीन मेंबर में, लेकिन बॉलिंग नहीं की। अब देखो इनके पास पूरे यहाँ पर फुल बॉलर हैं, तो मुझे लगता कि मार्श कल बॉलिंग नहीं करेगा। तो चलो दोस्तों आपको टीम देने वाला हूँ। ये चारों विकेट कीपर कल के मैच में खेलने वाले हैं। सबसे बेस्ट मुझे लगे निकोलस पूरन और Josh Inglis. Josh Inglis opening और निकोलस पूरन नंबर तीन, शाई होप नंबर चार, नंबर पाँच, मैथ्यू वेड नंबर सात। अगर आपने मैथ्यू वेड को जीएल में कैप्टन कर रखा है, अगर Australia ने पहले बैटिंग कर ली तो आपको भाई पता क्या करना पड़ेगा, Australia का टॉप ऑर्डर आपको फेल करवाना पड़ेगा, तभी जाकर मैथ्यू वेड की बैटिंग आएगी, तभी आप जीएल जीत सकते हो। अगर Australia ने रन चेज कर लिया तो फिर मैथ्यू वेड की बैटिंग नहीं आएगी। उसके लिए आपको पहले टॉस के बाद प्लेइंग इलेवन देखनी पड़ेगी। हालांकि फिर भी मैथ्यू वेड आएंगे सात नंबर पर, और बिग बैश में ये ओपनिंग करते थे, वन डाउन करते थे, लेकिन इंटरनेशनल ड्यूटी में मैथ्यू वेड आते हैं नंबर सात पर। शाई होप नंबर चार, नंबर पाँच पे आएंगे और आप इनको कर सकते हो मिनी जीएल में कैप्टन वाइस कैप्टन, क्योंकि विकेट कीपिंग यही करेंगे, निकोलस पूरन नहीं करेंगे। और Australia में मुझे लगता है कि मैथ्यू वेड ही करेंगे विकेट कीपिंग। अगर आपको फिर भी चाहिए तो आप चारों को अपनी टीम में ले सकते हो, लेकिन फिर वही बात भाई, मैथ्यू वेड तक मैच ख़त्म ही हो जाएगा। बैटर में मैंने यहाँ पर लिया है मिचेल मार्श को, कैप्टन Australia के। ट्राविस हेड के बारे में न्यूज़ है कि ये नहीं खेलेंगे। काइल मायर्स ये आएंगे ओपनिंग पर और एक ओवर या दो ओवर भी डाल सकते हैं, बहुत ही कम ओवर करते हैं, पूरे चार ओवर रख सकते हो। फिर मैंने लिया है डेविड वार्नर को। रोवमैन पॉवेल कैप्टन है West indies के, और आप इन्हें रखना मिनी जीएल में। अगर पहले बैटिंग कर ले West indies तो आप इन्हें रख सकते हो, क्योंकि बहुत ही धाकड़ प्लेयर है भाई T20 के, कैप्टन भी है ऊपर से West indies के, तो बॉलिंग भी कर सकते हैं, इनके हाथ में कमान है। ब्रैंडन किंग ओपनिंग करेंगे काइल मायर्स के साथ, और बाकी इनमें से ये दो खिलाड़ी हैं जो नहीं खेलेंगे।
अगर खेलेंगे तो आपको टॉस के बाद बताऊंगा मैं। टिम डेविड, इनको रखना मिनी जीएल में, भाई बहुत ही तगड़े चौके छक्के मारते हैं। ऑलराउंडर में Maxwell, Russell, Jason Holder, Romario Shepherd, ये मैंने रख लिए चार ऑलराउंडर। आपके पास ऑप्शन है मार्कस स्टोनिस, रख सकते हो भाई। अगर रन चेज हुआ तो फिर आपके लिए थोड़ा सा ये ख़राब हो जाए, क्योंकि ये पॉइंट नहीं देंगे उतना। उसके बाद इनका चांस बहुत कम है। बॉलर में जोश एजलवुड, जैसन बेंड्रोफ और उसके बाद मैंने रखा सीन एबट को। सीन एबट को मैंने क्यों रखा है? क्योंकि बैटिंग बहुत ही बढ़िया करते हैं। मैं यहाँ पर रखना चाहता था एडम जंपा को, लेकिन बात यह कि भाई जंपा के पास इतनी क्षमता नहीं कि वो बल्लेबाजी बढ़िया कर सके, इसलिए मैंने सैन एबट को लिया है। आप चाहो तो जंपा को ले सकते हो। आपके पास और खिलाड़ी हैं अकील हुसैन स्पिनर, उसके बाद अल्जारी जोसेफ, मोटिया भी नहीं है, ओसेन थॉमस हैं, रख सकते हो। एलिस नहीं है, अनअवेलेबल दिखा रखा है। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करते हैं। मुझे पता भाई कल के मैच में बहुत से भाई कैप्टन वाइस कैप्टन करेंगे यहाँ पर मैक्सवेल को। रीज़न ये है कि ये बॉलिंग भी कर सकते हैं तीन से चार ओवर और विकेट निकाल के आपको दे ही देंगे। और उसके बाद वाइस कैप्टन के लिए आपको ऑप्शन दूं मैं यहाँ पर निकोलस पूरन। अगर इनको बीस से बाईस बॉल मिल गई ना तो पचास साठ रन आपको बना के दे देंगे। उसके बाद है यहाँ पर ये चारों की चारों ऑलराउंडर, इनको रखना मिनी जीएल में कैप्टन वाइस कैप्टन। अपनी टीम देख लेते हैं। Nicholas Pooran, Josh Inglis, Marsh, Warner, Maxi, Russell, Holder, Shepherd, Hazlewood, Behrendorff और सेन एबॉट। दो तीन मेंबर में आप ज़्यादा से ज़्यादा Australia के खिलाड़ी को लेना। फिर से बताऊं आपको, captain vice captain mini GL के लिए सबसे बेस्ट ये हैं। अगर Australia पहले बॉलिंग कर ले तो ये तीन ऐसे खिलाड़ी हैं, इनको आप सीवीसी कर सकते हो मिनी जीएल में। सिर्फ दो तीन मेंबर के कैप्टन वाइस कैप्टन मुझे तीनों के तीनों लग रहे हैं। तो भाई ये थी आज की अपनी वीडियो, कैसी लगी West indies versus Australia पहला T20 मैच। फिर मिलेंगे दोस्तों एक और ऐसी वीडियो में, धन्यवाद।